फोन की बैटरी की बात करें तो बहुत लोग हमें ये पूछते हैं कि हम फोन को पूरी रात चार्ज पर रखते हैं और सुबह में फोन पूरा चार्ज हो गया होता है। हमें पता है कि फोन अब एडवांस हो गए हैं, फिर भी पूरी रात फोन चार्ज पर रखे तो कोई दिक्कत तो नहीं होगी फोन में। तो दोस्तों आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो दोस्तों तो उसका जवाब हाँ भी है और ना भी। उसमें दो केस बनते हैं। पहले केस में आप जो charger उपयोग करते हो ओरिजिनल होना चाहिए, जो फोन के साथ आया हो। अगर वही charger का उपयोग आप लंबे समय तक करते हो तो कोई दिक्कत नहीं होती है। पर दिक्कत इस बात से आती है कि फोन के charger का एडोप्टर खो जाता है या फोन का केबल खो जाता तो हम लोकल charger को खरीद लेते हैं और उपयोग करने लगते हैं, तो ये बिल्कुल सही नहीं है। तो दोस्तों फोन ब्लास्ट की दिक्कत यहाँ पर आती है जब लोग ये न्यूज सुनते कि ओवरनाइट चार्ज से फोन ब्लास्ट हो गया, तो ऐसे में 70 से 80% केस में charger किसी और ब्रांड का उपयोग करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आपके पास samsung का फोन है तो आपको कोई ब्रांडेड charger नहीं लाना चाहिए, बल्कि जो charger फोन के साथ आया हो उसका उपयोग करना चाहिए, क्योंकि कंपनी फोन के हिसाब से charger बनाता है और इसे ओवरटाइम चार्ज करने से भी कोई दिक्कत नहीं होती है। पर हमारा ओरिजिनल charger खो जाता है या बिगड़ जाता है, हम बाजार से लोकल charger ले आते हैं, उसका उपयोग करने लगते हैं, तो ऐसे में फोन ब्लास्ट की दिक्कत आती है। और अगर आप ओरिजिनल charger से आप ओवरटाइम चार्ज कर सकते हैं, क्योंकि बैटरी अब एडवांस हो गई है और पूरी दुनिया फोन ओवरटाइम चार्ज करती है। तो दोस्तों फोन की सेफ्टी का ये फैक्ट आप सभी को कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। और हाँ, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहा हो, जल्दी से जाए सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी हिलाना मत मत भूलेगा। ऐसे ही वीडियो रोजाना देखने के लिए यहाँ आते रहेगा। धन्यवाद।